अगर आप इस वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिए और प्रेस तबाइल आइकॉन ताकि जब भी मेरी नई वीडियो अपलोड हो आपको सबसे पहले पता चल जाए तो इस वीडियो में मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक हेल्दी बेक फास्ट की रस्पी फ़र वेट लॉस तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब देखते हमें इसके लिए क्या चाहिए इसके लिए मैंने एक कटोरी सूजी ली है और एक कटोरी ही मैंने दही लिया है ये घर का बना दही है और अपनी चॉइस के हैं सबसे पहले एक बाउल में मैंने सूजी को एड कर लिया है और इसमें मैं धीरे-धीरे करके एक कटोरी दही को एड करूँगी इन दोनों चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे with the help of spoon ताकि ये lump free एक बैटर रेडी हो जाए अगर आप चाहते हैं कि इसमें थोड़ा सा पानी आड करें तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी आड कर सकते हैं इस पैटर को अच्छे से फेंटने के बाद हम इसे एक डक्कन की health से 10-15 मिनट के लिए इसे cover करके रख लेंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छे से दही को अब्सॉर्ब कर ले 10-15 मिनट हो गए है यह थोड़ी सी थिक हो गई है इसमें अब थोड़ा सा हम पानी एड करेंगे इसकी consistency को ठीक करने के लिए इसे हम फिर से अच्छे से mix कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें एड करेंगे स्वाद अनुसार नमक इसे भी हम mix कर लेंगे और जब हमारा बैटर अच्छे से mix हो जाए तो हम गैस को on करेंगे इसके लिए मैंने एक non-stick तवा लिया है उस पे मैंने थोड़ा सा तेल लगाया है और अपने बैटर को spoon की help से अच्छे से इस पे मैं फिला लूँगी इसका जो हमने थिकने से वो थोड़ी सी मोटी रखनी है हमने पतला नहीं बनाना और इसे हम थोड़े दिर के लिए roast होने देंगे फिर उसके बाद जब हमारा जो बैटर है वो थोड़ा सा पक जाए तो उसके उपर मैं अपनी जो कटी हुई सबजियां है वो फिला दूँगी सबसे पहले मैं इस पे प्याज डालूँगी उसके बाद मैं टमार्टर और शिमला मिर्च अपनी पसंद की सबजियों को इस पे मैं फिला दूँगी और इसके लिए आप गैस की जो फ्लेम है उसे मीडियम पे कर लीजिए ताकि आपका जो बैटर है वो नीचे से जलना जाए फिर इन सबजियों को मैं अच्छे से पुक होने दूँगी इसके उपर मैं अब थोड़ा से अपनी पसंद की सीजनिंग भी डाल लूँगी जैसे कि मैं इसमें डालूँगी हर्ब्स इटैलियन हर्ब्स थोड़ा सा नमक और मिर्च और इसको मैं थोड़ा सा इस पे साइड पे ऑईल भी डाल दूँगी और इसे अच्छे से मैं प्रेस कर लूँगी और दो-तिन मिनट के बाद हमारा जो पैन केक है वो पक गया है और इसकी जो मैं साइड है इसको पलटा दूँगी ताकि हमारी थोड़ी सी सबजियां वे वो भी अच्छे से पक जाए इसे हम दो-तिन मिनट के लिए सेख लेंगे हमारा एक सूजी का उत्पम रेडी है यह कितना अच्छा बना है इसे आप अप गर्मा गर्म सर्फ कीजिए यह बहुत कम कैलोरी का प्रेक फास्ट है इसे आप आप गिल्ट फ्री खा सकते है आई होप आपको यह रेस्पी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना म भी कितल का इसे आपकाई ट।रा प्रेक मुण सब्क्राइब लाइक यह रेस्ट कर 누वा में प्रेकर बाहूँ प्रेकर बाहु था कितल। है कितल। इसे मिल्स का आपको ऱ्ठा वाटेश जेश्मा सम्प्राइब इसे ऐह च्छूमत्पाइब था रेच्ट का आपको अपको